Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आपका यूट्यूब पर चैनल है तो आपको ये अच्छे से पता होगा कि पहले जब तक आपके चैनल के ऊपर 500 सब्सक्राइबर नहीं होते थे तब तक आपको Community Tab नहीं मिलता था। अगर आपको ये नहीं पता कि community tab क्या होता है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, community tab के ज़रिए आप अपनी ऑडियंस के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। आप community tab के अंदर कुछ भी पोस्ट कर सकते हैं, लोगों की राय ले सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा सोर्स है अपने चैनल को ग्रो करने का, उस पर कंटिन्यू पोस्ट करके। लेकिन अब क्या हुआ है, यूट्यूब का एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है जिसके बाद अब आपके चैनल के ऊपर अगर जीरो सब्सक्राइबर भी हैं, चाहे पाँच सब्सक्राइबर हैं, पचास सब्सक्राइबर हैं, तब भी आपको Community Tab मिलेगा। मतलब आपके चैनल पे अगर 500 से कम सब्सक्राइबर हैं तब भी आपको Community Tab मिलेगा। मैं आपको इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ इस अपडेट के बारे में बताने वाला हूं और मैं लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपको अभी तक Community Tab नहीं मिला है तो आपको क्या करना है जिससे आपके चैनल पे भी आपको Community Tab मिल जाए। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो आप मोबाइल में भी अपना यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। इसकी स्क्रीन बड़ी है इसलिए आपको इससे आसानी से समझ में आएगा, ठीक है। और मैं मोबाइल के लिए भी बताऊंगा इसमें साथ साथ, ठीक है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। पहले मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा देता हूं कि किस चैनल को मिला है ये कम सब्सक्राइबर में भी आपका जो Community Tab है। तो मैं यहाँ पे एक चैनल का नाम सर्च करता हूँ, ऑल मूवी ट्रेलर्स 31, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे चार सब्सक्राइबर हैं। हम इस चैनल को ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार सब्सक्राइबर हैं इस चैनल के ऊपर। और इसके बाद मैं आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं Community Tab का जो ऑप्शन है यहाँ पे मिला हुआ है। Community Tab पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पोस्ट भी डली हुई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कम सब्सक्राइबर हैं, इसके केवल चार सब्सक्राइबर हैं, फिर भी इसको Community Tab मिला हुआ है। तो अगर आपके चैनल पे भी अगर Community Tab आपको मिला हुआ है तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिला है तो आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ अब, ठीक है। और अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से हैं तो वो भी ध्यान से सुन लेना, क्योंकि मैं मोबाइल से भी बताऊंगा साथ साथ में आपको कैसे क्या करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको अपने यूट्यूब चैनल को अपनी आईडी से लॉगिन कर लेना है उसमें, ठीक है। जिस चैनल पे आपको Community Tab नहीं मिला है, चाहे आपके मल्टी चैनल हो, उनमें से जिस चैनल पे नहीं मिला उसको आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद अगर आप फ़ोन से भी हैं या फिर लैपटॉप कंप्यूटर से हैं तो भी आपको क्या करना है, अपने यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है फ़ोन के अंदर। मैंने यहाँ पे यूट्यूब ओपन किया हुआ है और आपको अपने जो चैनल का आइकन है टॉप राइट कॉर्नर में आपको दिखाई देगा, फ़ोन में भी राइट में ही होगा, आपको उस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आप देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन हैं और आपको एक लास्ट में सेंड फीडबैक का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस पे क्लिक करना है। और अगर आप फ़ोन से कर रहे हैं तो आपको हेल्प एंड फीडबैक का ऑप्शन दिखाई देगा। जब आप इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपको उस पर क्लिक करके सेंड फीडबैक जो ऑप्शन आएगा, जब आप हेल्प एंड फीडबैक पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद सेंड फीडबैक का ऑप्शन आएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे सेंड फीडबैक पे क्लिक कर रहा हूँ। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंक्लूड स्क्रीनशॉट आपको बोल रहा है, तो हम ये हटा देंगे। हम सिंपल एक मेल लिखेंगे, मतलब जो हमें टाइप करना है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। Many YouTube channels are getting zero subscriber and eight to ten subscriber a community tab, ठीक है। Please enable community tab on my YouTube channel as soon as possible. मतलब काफ़ी सारे चैनल जिन पे जीरो सब्सक्राइबर हैं या आठ दस सब्सक्राइबर हैं, उन सबको Community tab मिल गया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल के ऊपर भी Community tab को Enable कर दीजिए। आपको इतना लिखना है और यहाँ पे आपको नीचे आप चाहें तो अपने चैनल की डिटेल भी देख सक दे सकते हैं। यहाँ पे आप अपने चैनल का नाम डाल सकते हैं, चैनल नेम, ठीक है, जो भी आपके चैनल का नाम है वो आप यहाँ पे आगे डाल सकते हैं। और नीचे आप अपने चैनल का यूआरएल डाल सकते हैं, ठीक है, जो आपके चैनल का यूआरएल है जो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। ये दोनों चीज़ें डाल के आपको सिंपल सेंड पे क्लिक कर देना है। तो जब यूट्यूब की टीम आपके चैनल को रिव्यू करेगी तो अगर आपके चैनल पे Community tab Enable नहीं है तो वो बहुत जल्दी आपके चैनल पे Enable हो जाएगा। आपको बस ये काम करना है।
तो फ्रेंड्स, आपने लाइव प्रूफ में भी देखा कि मेरे एक चैनल पे, एक डमी चैनल के ऊपर चार पांच सब्सक्राइबर थे, उसके ऊपर भी मुझे Community tab मिला हुआ है। और मैंने आपको ये भी बता दिया है कि अगर आपके चैनल पे Community tab नहीं मिला है तो आपको क्या करना है। तो आप जल्दी से जाके इसे ज़रूर करें जो मैंने आपको बताया है इस वीडियो में। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए thank you.